जय हिंद मित्रों, भारत में गरीबी कम हुई है ऐसा रिपोर्ट आया है UNDP का, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम का, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की रिपोर्ट है कि गरीबी कम हुई है। कैसे? नीति आयोग ने संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के निष्कर्षों की पुष्टि की है कि 2015-16 और 2019-21 के बीच, यानी 15 से 21 हम कह लें के बीच, इन पाँच सालों में साढ़े तेरह करोड़ लोगों को बहुआयामी गरीबी से बाहर निकाला गया है। साढ़े तेरह करोड़ लोगों को इन पाँच सालों में बहुआयामी गरीबी से बाहर निकाला गया है। इसी पद्धति का उपयोग करते हुए और राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण डेटा के आधार पर नीति आयोग ने यह भी स्पष्ट किया है कि गरीबी चौबीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत से घटकर लगभग पंद्रह प्रतिशत हो चुकी है। तो जहाँ पच्चीस परसेंट से पंद्रह परसेंट आ चुकी है गरीबी, दस परसेंट गरीबी कम हुआ है इन पाँच सालों में। गांवों में इसका प्रभाव ज़्यादा देखा जा रहा है। यहाँ पर गरीबी साढ़े बत्तीस प्रतिशत से घटकर सवा उन्नीस प्रतिशत, उन्नीस प्रतिशत मान लें हो गई है, जबकि शहरों में यह साढ़े आठ प्रतिशत से घटकर सवा पाँच प्रतिशत हो गई है। तो शहर में नौ परसेंट से घटकर पाँच परसेंट हो गई है, गांव में बत्तीस परसेंट से घटकर उन्नीस परसेंट हो गई है, यानी उन्नीस दस उनतीस तीन बत्तीस, लगभग तेरह प्रतिशत गरीबी गांव में कम की गई है, लगभग लगभग तीन प्रतिशत गरीबी शहरों में कम की गई है, और दोनों को मिला लें तो लगभग लगभग पंद्रह प्रतिशत गरीबी कम हुई है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान, पश्चिम बंगाल। उत्तर प्रदेश इसको जिसको बीमारी बीमारू राज्य कहा जाता है, यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान, पश्चिम बंगाल, इसको बीमारू राज्य कहा जाता है, में ही नौ करोड़ से अधिक लोग गरीबी से ऊपर आ गए हैं। और गरीबी निवारण की बात कही गई है एस डी जी वन में। एस डी जी टू में कहा गया है खाद्य सुरक्षा, सतत कृषि, पोषण सुरक्षा, शून्य भुखमरी, ये है एस डी जी टू में। एस डी जी तीन में है स्वास्थ्य और कल्याण, एस डी जी फोर में है लैंगिक समानता, एस डी जी पंद्रह में है जैव विविधता, एस डी जी तेरह में है जलवायु परिवर्तन। तो 9 करोड़ से अधिक लोग गरीबी से ऊपर आ गए हैं इन पांच राज्यों में, यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान, पश्चिम बंगाल में 9 करोड़ से अधिक लोग गरीबी से ऊपर आ गए हैं।
यह भारत सरकार के कई कल्याण कार्यक्रमों, जैसे कि हम देखें प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री श्री अन्न योजना जो है, यही ले लें, प्रधानमंत्री जनधन योजना, मुद्रा योजना, स्टार्टअप इंडिया, स्टैंड अप इंडिया, बहुत सारे ऐसे मेक इन इंडिया, डिजिटल भारत अभियान और डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र का जो मिशन चला था, स्वच्छ भारत कार्यक्रम जिसके तहत करोड़ों शौचालय, करीब बारह करोड़ शौचालय बनाए गए, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जिसके तहत लगभग दस करोड़ सिलेंडर गैस बांटे गए, प्रधानमंत्री हर घर जल से नल से जल योजना पहुंचाई गई या पहुंचाई जा रही है। मतलब दो दो सवा दो करोड़ के आसपास मकान बनाए गए हैं, पक्के मकान दिए गए, सड़कें बनाई गईं। इन सबको देखते हुए जो मार्केट, जो कृषि उत्पाद है, कृषि के सेक्टर में बहुत सारे कार्यक्रम हुए, जैसे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत हर आ, साल छः हज़ार रुपये खाते में आते हैं, है ना, दो दो हज़ार करके तीन बार में आता है, चार चार महीने के अंतराल पर। तो इन सबसे किसानों की आय दोगुनी के नज़दीक पहुँचने में सहायता मिली है। तो कई कल्याण कार्यक्रमों का परिणाम कहा जा सकता है। पोषण, स्वच्छता, आवास, खाना पकाने के संसाधन वाले कार्यक्रमों के वितरण में लगातार सुधार होने से ही ऐसे परिणाम सामने आए हैं। पोषण में बात करें तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना चलाया गया, जिसके तहत 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन दिया जा रहा है पिछले कई महीनों से, और आगे भी दिया जाता रहेगा। आवास, खाना पकाने के संसाधन जो हैं, ये सब दिए गए। गरीबों के लिए चलाई जा रही कल्याणकारी योजनाओं के चलते अब बड़ी संख्या में लोगों के वापस गरीबी में जाने की आशंका बहुत कम है। UNDP के गरीबी आंकने के तरीकों से हमारे नीति निर्माताओं को इस चुनौती को ठीक करने के लिए मार्गदर्शन भी मिलता रहता है। और ये 19 जुलाई 2021 में द इकोनॉमिक टाइम्स में प्रकाशित संपादकीय में लिखा गया था। इस वीडियो में इतना ही। पूरा देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।